हेलो फ्रेंड्स, आज हम करने जा रहे हैं बहुत ही important topic HCF, highest common factor. Highest common factor निकालने के दो मेथड्स हैं, एक प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड और सेकंड लॉन्ग डिवीज़न मेथड। तो हमारे इस लेक्चर में हम दोनों ही मेथड्स आज कवर करेंगे, लेकिन वो मेथड करने से पहले हम देखते हैं कि एक्चुअली Highest Common Factor होता क्या है। देखिए स्क्रीन पे दो वैल्यूज़ 10 और 15, इन्हें देखिए। ये देखिए है क्या, पहले 10 कौन-कौन से टेबल्स पे डिवाइड होता है पहले तो वो लिखते हैं। 10 डिवाइड होता है 1 से, 2 से, 5 के टेबल में भी आता है और 10 अपने खुद के टेबल पे भी आता है। 15 भी 1 के टेबल पे आएगा, 3, 5 और 15 के। तो ये कुछ वैल्यूज़ हैं जो हमने अपने सामने लिख रखी हैं। अब करना क्या है, नाम पढ़िए ध्यान से, Highest Common Factor. हमने 10 के फैक्टर्स लिख लिए हैं, 15 के फैक्टर्स लिख लिए हैं। इनमें फैक्टर्स तो आ गए, अब कौन सा फैक्टर देखना है, कॉमन फैक्टर, कि इनमें कॉमन कौन सा है। देखिए कॉमन दो हैं यहाँ पर, एक तो 1 भी कॉमन है, 5 भी कॉमन है, दोनों में आ रहा है, लेकिन हमें कौन सा लेना है, हाईएस्ट वाला। तो बस यही नाम का मतलब क्लियर है। कॉमन फैक्टर तो होना चाहिए, लेकिन होना क्या चाहिए, हाईएस्ट भी होना चाहिए। तो 10 और 15 का अगर HCF निकालना हो तो HCF क्या होगा, 5 होगा। तो ये चीज़ सबको स्टूडेंट्स को क्लियर पहले होनी चाहिए कि HCF होता क्या है। It is Highest Common Factor. ऐसा फैक्टर कॉमन भी हो दोनों में और हाईएस्ट भी हो। तो I hope कि पहले इस एग्जांपल से हमें ये चीज़ क्लियर हो गई है कि HCF actually होता क्या है। अब हम आगे स्टडी करेंगे कि इसको प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड और लॉन्ग डिवीजन मेथड से कैसे निकाला जा सकता है। चलिए कुछ इजी एग्जांपल्स करते हैं। हमने जब एलसीएम का पिछला लेक्चर था उसमें कवर की थी 26 और 91। मान लीजिए इसका हमने HCF निकालना है प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से। तो सबसे पहले प्राइम फैक्टराइजेशन करनी पड़ेगी। 26 की प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे तो क्या बनेगा, 2 इंटू थर्टीन, और 91 की करेंगे तो 7 इंटू थर्टीन। तो अब HCF निकालने का रूल क्या है, Highest Common Factor. सिंपली जब प्राइम फैक्टर्स में हम लिख देते हैं ना तो बस कॉमन देखना होता है, जो सब में कॉमन है। जैसे यहाँ 13, यहाँ 13, और तो कुछ भी कॉमन नहीं है। यहाँ भी 13 आ रहा है, यहाँ भी 13, तो बस HCF की वैल्यू क्या होगी, 13 होगी।
जैसे 14 और 36 लें, 14 के प्राइम फैक्टर्स क्या होंगे, इनकी प्रोडक्ट होगी 2 मल्टीप्लाई 7, ये उसकी प्राइम फैक्टराइजेशन है। और 36 की प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे तो 2 into two into three into three, right. तो अब हमें अगर HCF लिखना हो तो कैसे लिखेंगे, सिर्फ कॉमन वैल्यूज़। यहाँ पे 2 है, यहाँ पे 2 आ रहा है, यहाँ 7 है तो 7 तो आ ही नहीं रहा। तो कॉमन क्या है इन दोनों में, सिर्फ 2 कॉमन है, वो भी एक बार बस। तो HCF क्या होगा, 2 होगा। नेक्स्ट एग्जांपल चलते हैं। Let's suppose 12, 15 and 21 is there. तो 12 किसके इक्वल होता है, इसकी prime factorization 2 into two into three, 15 3 into five and 21 is 3 multiply 7। तो हमें देखना क्या है HCF निकालने के लिए, कॉमन। कॉमन क्या है यहाँ पर, देखिए 3 यहाँ भी आ रहा है, 3 यहाँ भी आ रहा है, 3 यहाँ भी आ रहा है, तो HCF क्या होगा, 3। और कोई भी ऐसी वैल्यूज नहीं है जो सभी में आती हो। 2 ऊपर आ रहा है, 5 यहाँ आ रहा है, 7 यहाँ पे आ रहा है, लेकिन सभी में कॉमन क्या है, सिर्फ 3 कॉमन है, इसलिए HCF क्या होगा, 3 होगा। एक और एग्जांपल देखते हैं इसी तरह की, 24, 36 एंड 60। 24 को प्राइम फैक्टराइजेशन क्या लिख सकते हैं, 2 into two into two into three. Thirty six की 2 into two into three into three and last 60, 2 multiply two multiply three multiply five. देखते हैं इसमें कॉमन क्या है, क्योंकि जो कॉमन चीज़ें हैं वही हमारा HCF बताएंगे। यहाँ देखिए ये तीन, तीनों में ये 2 आ रहा है, तो एक बार ये 2 तो आएगा ही आएगा यहाँ पे, मल्टीप्लाई एक 2 और है, ये देखिए ये मैं कवर कर रहा हूँ यहाँ पे, सभी में 2 आ रहा है ये वाला, तो एक 2 और लिखेंगे। अब इसके बाद देखना है, ऊपर तो एक 2 है लेकिन बाकियों में ये 2 नहीं आ रहा, तो ये ख़त्म, इसको हम नहीं लेंगे। एक 3 देखिए ये रहा, एक 3 ये रहा, एक 3 ये रहा, तो तीनों में एक एक 3 मिल गया हमें, तो ये 3 भी यहाँ पे आ जाएगा। जब यहाँ पर ये 3 आ गया तो अब आगे क्या करना है हमें, बच क्या गया, ये 2 बच गया, ये 3, ये 5, ये सब अकेले हैं तो उसको लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो हमारा आंसर क्या आया, 12। तो इस तरह से ये HCF हमारा 12 आ जाएगा। तो ये प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड था HCF निकालने का। अब आगे हम करने वाले हैं लॉन्ग डिवीज़न मेथड।
फर्स्ट एग्जांपल देखिए लॉन्ग डिवीजन मेथड की, 135 एंड 225। ये मेथड बहुत ध्यान से देखना है। सबसे पहले क्या करना है हमने, नाम से क्लियर है डिवीज़न मेथड है तो डिवाइड तो करना ही है। दोनों में से जो बड़ी वैल्यू है, यहाँ पे कौन सी बड़ी है, 225, तो 225 को अंदर रखना है हमने in the form of dividend, और डिवाइज़र क्या लेना है हमने, 135, यानी जो छोटी वैल्यू उसे बाहर रखना है, जो बड़ी वैल्यू उसे अंदर रखना है, और इसको डिवाइड करना है हमें। 135 वन ज़ार 135, तो हमारे पास क्या बचेगा, 90। तो अब इस रूल को हम कैसे समझेंगे, जो फर्स्ट स्टेप का रिमाइंडर आएगा तो यहाँ पे बस इसी तरह से कर देना सीधा, 90 से फिर डिवाइड होगा, जो रिमाइंडर बनेगा बस वहीं से ही अगला डिवीज़न बना दें, और यहाँ पे क्या लिखना है, पिछला डिवाइज़र, पिछला डिवाइज़र क्या है, 135। आई होप ये क्लियर है सबको। अब 90 को 91 ज़ार 90, अब 45 रिमाइंडर आया, बस ये 45 रिमाइंडर को बस ऐसे घुमा देना है और इसी को डिवाइज़र बना देना है। पीछे वाला 90 यहाँ पे आएगा, 45 टू ज़ार 90, रिमाइंडर इज़ 0। ये डिवीज़न तब तक चलाते जानी है जब तक रिमाइंडर 0 ना आ जाए। अब रिमाइंडर 0 पहुंचा तो ये लास्ट स्टेप में जो डिवाइज़र था वही क्या होगा, HCF होगा, यानी कि 135 और 225 का HCF क्या होगा, 45 होगा। इसी को प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से भी किया जा सकता है, तब भी आंसर 45 ही आएगा। एक और एग्जांपल करते हैं इस मेथड की। नेक्स्ट एग्जांपल 75 ले लेते हैं और चलिए एक ले लेते हैं 180, देखते हैं कैसे होगा। 180 अंदर रखेंगे, 75 बाहर। अब 75 टू ज़ार 150, रिमाइंडर इज 30, तो ये 75 ऊपर वाला अब यहाँ रह जाएगा, 32 ज़ार 60, तो 15 आ गया। अब ये 30 यहाँ पे रखेंगे, 15 टू ज़ार 30, रिमाइंडर इज 0। तो लास्ट स्टेप का जो डिवाइज़र है वही हमारा क्या होगा, HCF होगा। तो एक मेथड ये भी है लॉन्ग डिवीज़न मेथड, जिसको यूज़ करके HCF निकाला जा सकता है। तो आई होप आपको HCF का कंसेप्ट अच्छे से क्लियर हो गया होगा। हमारे वीडियोस को लाइक और शेयर ज़रूर करते रहें। Thank you.